Hello everyone, welcome on my channel. आज के वीडियो में हम PHOSPHOROUS के बारे में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड जो PDF होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम PHOSPHOROUS के बारे में पढ़ते हैं। तो PHOSPHOROUS जो है वो एक अधातु है, यानी कि एक नॉन मेटल है। और इसका सिंबल क्या होता है, तो इसका सिंबल P होता है। और आवर्त सारणी में यानी कि पीरियोडिक टेबल में जो है ग्रुप 15 में जो है ये नाइट्रोजन के ठीक नीचे आता है। इस फिगर में देखिए ये 15 ग्रुप है और नाइट्रोजन जो है इसमें पहला एलिमेंट है और उसके जस्ट नीचे जो है PHOSPHOROUS आता है। और अगर पीरियड की बात करें हम आवर्त, तो आवर्त किस में आता है ये, तो तीसरे आवर्त में आता है, यानी तीसरे पीरियड में ये आता है। उसके बाद इसका परमाणु क्रमांक क्या होता है, तो इसका परमाणु क्रमांक यानी कि एटॉमिक नंबर जो है वो 15 होता है। और इसका परमाणु द्रव्यमान यानी कि एटॉमिक मास जो होता है वो 31 होता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। आगे हम देखते हैं PHOSPHOROUS के कई रूप होते हैं, लेकिन उनमें जो है सफेद और लाल यानी कि व्हाइट PHOSPHOROUS और रेड PHOSPHOROUS सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। और एग्जामिनर जो है इन्हीं से ज़्यादा क्वेश्चन जो है एग्जाम में फ्रेम करते हैं, रेड PHOSPHOROUS से और व्हाइट PHOSPHOROUS से। उसके बाद है आपका PHOSPHOROUS शब्द जो है ग्रीक भाषा के फॉस, फॉस का मतलब होता है प्रकाश और फोरस का मतलब होता है धारक। तो इन दोनों से जो मिलके है PHOSPHOROUS बना है और जिसका मतलब होता है प्रकाश का धारक। प्रकाश का धारक का मतलब कि लाइट, इसमें लाइट होता है। तो PHOSPHOROUS जो है वो अंधेरे में चमकता है, अंधेरे में ये साइन करता है, ये गुण इसमें पाया जाता है और इसीलिए नाम इसका PHOSPHOROUS पड़ा है ग्रीक भाषा में, क्योंकि फॉस का मतलब प्रकाश होता है और फोरस का मतलब धारक होता है, प्रकाश का धारक, यानी कि इसमें लाइट होता है। और ये जब अंधेरे में आप इसको रखेंगे PHOSPHOROUS को तो ये चमकता है। और एक चीज़ है, PHOSPHOROUS को आप पानी में स्टोर कर सकते हैं, ठीक, ये भी ध्यान रखिएगा, वाटर में इसको आप स्टोर कर सकते हैं PHOSPHOROUS को। तो PHOSPHOROUS से रिलेटेड ये सारी चीज़ों को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन कहीं से भी फ्रेम हो सकता है। इसके एटॉमिक नंबर, इसके एटॉमिक मास, कौन से पीरियड में आता है, कौन से ग्रुप में आता है, मेटल है कि नॉन मेटल है, साइन करता है PHOSPHOROUS कि नहीं करता है, ये सारी चीज़ें जो हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं हम, PHOSPHOROUS का एक आइसोटोप होता है। आइसोटोप का मतलब समस्थानिक। आइसोटोप किसे कहते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर सेम होता है पर एटॉमिक मास जो है वो डिफरेंट होता है, यानी कि परमाणु क्रमांक सेम होता है पर परमाणु द्रव्यमान जो है वो अलग-अलग होता है, उसे हम आइसोटोप्स या समस्थानिक कहते हैं। तो PHOSPHOROUS का एक आइसोटोप है PHOSPHOROUS 31, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और भी आइसोटोप्स हैं PHOSPHOROUS के, पर वो स्थिर नहीं है, ये जो है स्टेबल है, यानी कि स्थिर जो है आइसोटोप है, इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन इसी से बनता है।
उसके बाद जो है PHOSPHOROUS हमारे शरीर में काफ़ी सारे काम करता है हमारे बॉडी में। तो कौन कौन से वो काम करता है? तो एक तो है कि वो गुर्दे में यानी किडनी में जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल होते हैं, उनको ये फिल्टर करता है, उनको छानने का काम ये PHOSPHOROUS करता है। उसके बाद जो है ऊर्जा को संग्रहित करता है, यानी ऊर्जा को स्टोर करता है और उसका फिर उपयोग करता है जब ऊर्जा की हमें ज़रूरत होती है, जब एनर्जी की हमें ज़रूरत होती है तो। तो स्टोर करने का भी काम जो है PHOSPHOROUS करता है। उसके बाद जो है एक्सरसाइज के बाद जब हमारी मांसपेशियों में यानी कि मसल्स में दर्द होता है तो उसको कम करने का काम कौन करता है? तो PHOSPHOROUS ही करता है। उसके बाद जो है PHOSPHOROUS की ज़रूरत हड्डियों के निर्माण के लिए भी होती है। हड्डी में जो है बेसिकली दो चीज़ें ज़्यादा पाई जाती है, एक आपका कैल्शियम और दूसरा आपका PHOSPHOROUS. ठीक? तो हड्डियों के निर्माण में जो है PHOSPHOROUS की भी ज़रूरत पड़ती है। और PHOSPHOROUS का अच्छा सोर्स, अच्छा स्रोत क्या-क्या है? तो दूध से आपको PHOSPHOROUS मिल सकता है, चॉकलेट से, अंडे से, इन सब खाद्य पदार्थों से आपको PHOSPHOROUS मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं हम, अब हम देखते हैं PHOSPHOROUS के प्रकार यानी कि टाइप्स ऑफ PHOSPHOROUS. तो बेसिकली तीन टाइप के PHOSPHOROUS होते हैं। पहला है आपका रेड PHOSPHOROUS, फिर होता है वाइट PHOSPHOROUS और एक होता है ब्लैक PHOSPHOROUS. तो पहले जो है हम रेड PHOSPHOROUS यानी कि लाल PHOSPHOROUS के बारे में पढ़ेंगे। तो यह जो है लाल PHOSPHOROUS ये गंधहीन होता है यानी कि ऑर्डरलेस होता है, इसमें कोई भी स्मेल नहीं होता है। और यह जो है सफ़ेद PHOSPHOROUS यानी कि वाइट PHOSPHOROUS के मुकाबले ज़्यादा लंबे समय तक रखा जा सकता है, यानी ज़्यादा लंबे समय तक हम इसको प्रिजर्व कर सकते हैं कंपेयर टू सफ़ेद PHOSPHOROUS यानी वाइट PHOSPHOROUS. उसके बाद है ये मनुष्यों के लिए जहरीला नहीं होता है यानी कि ये नॉन पॉइजनस होता है। और इस पिक्चर में देखिए ये है आपका रेड PHOSPHOROUS. आगे बढ़ते हैं हम, अब हम देखते हैं कि लाल PHOSPHOROUS यानी रेड PHOSPHOROUS का उपयोग क्या-क्या है, इसके यूजेज क्या-क्या हैं। तो पहला जो इसका यूज है वो ये है कि ये जो रेड PHOSPHOROUS है वो माचिस के इस्तेमाल में किया जाता है। माचिस की जो तिल्ली बनती है वो तिल्ली किसकी बनी होती है? तो वो रेड PHOSPHOROUS की बनी होती है। और जैसे ही आप तिल्ली को, जो माचिस का जो खुरदुरा पार्ट होता है ना, ये वाला जो पार्ट होता है, इस पे आप जैसे ही इसको रगड़ते हैं तो घर्षण से जो है ये सफ़ेद PHOSPHOROUS में बदल जाता है और उसके बाद जो है इसमें आग लग जाती है और ये जल जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि जब आप माचिस की तिल्ली को जब घर्षण करते हैं तो वो वाइट PHOSPHOROUS में चेंज हो जाता है और उसके बाद जो है उसमें आग लगती है। इसका इस्तेमाल जो है आतिशबाजी और विस्फोटकों में भी किया जाता है, यानी कि पटाखों में इसका यूज किया जाता है रेड PHOSPHOROUS का। इसका इस्तेमाल जो है वो उर्वरक में, फर्टिलाइजर में और कीटनाशकों के उत्पादन में भी किया जाता है। और रेड PHOSPHOROUS का यूज जो है धुआं बम यानी कि स्मोक बम बनाने में भी किया जाता है और इसका यूज जो है इस्पात उत्पादन में भी किया जाता है।
और जब हम पानी से हाइड्रोजन का निर्माण करते हैं तो उसमें जो है ये रेड फास्फोरस का यूज किया जाता है, यानी कि पानी से जब हम हाइड्रोजन को अलग करते हैं तो रेड फास्फोरस का यूज उसमें किया जाता है। तो जितने यूज हैं रेड फास्फोरस के, जितने भी प्रयोग हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप सबको ध्यान रखिएगा। बस आप एक रीडिंग दे लीजिए, आपको ये ध्यान हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम, अब हम देखते हैं व्हाइट फास्फोरस के बारे में, यानी कि सफ़ेद फास्फोरस के बारे में। इसे श्वेत फास्फोरस भी हम कहते हैं, सफ़ेद को श्वेत भी हम कहते हैं ना, तो श्वेत फास्फोरस भी इसे हम कहते हैं। तो पहला पॉइंट इसमें यह है कि यह जहरीला होता है। रेड फास्फोरस जहरीला नहीं था, नॉन पॉइजनस था, लेकिन व्हाइट वाला जो है ये क्या होता है, जहरीला होता है। और यह जो है कार्बन डाइऑक्साइड में घुल जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि व्हाइट फास्फोरस किसमें घुल जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड में ये घुल जाता है। और अगर हम व्हाइट फास्फोरस यानी कि श्वेत फास्फोरस के उपयोग की बात करें तो इसका इस्तेमाल जो है तोप के गोले, बम और रॉकेट में किया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, इसका इस्तेमाल तोप के गोले, बम में और रॉकेट में किया जाता है। और सेकेंड वर्ल्ड वार जो हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध जो हुआ था, उसमें नॉर्मैंडी आक्रमण एक हुआ था, नॉर्मैंडी इन्वेंजन, उसके दौरान जो है ये व्हाइट फास्फोरस का यूज किया गया था। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हिस्ट्री में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है और आपका CHEMISTRY में भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद अगर हम इंडस्ट्रियल यूज की बात करें, औद्योगिक प्रयोग की बात करें हम, तो सफ़ेद फास्फोरस का इस्तेमाल उर्वरकों में, सफाई यौगिकों में, कंप्यूटर चिप्स में, अंधेरे में चमकने वाले जो पेंट होते हैं उसमें, और चूहे मारने की जो दवा होती है, क्योंकि क्या होता है ये जहरीला होता है, तो चूहे मारने की दवा और आतिशबाजी बनाने में यानी कि पटाखों के बनाने में भी इसका यूज किया जाता है। अगला है आपका ब्लैक फास्फोरस, काला फास्फोरस इसे हिंदी में हम कहते हैं, और यह जो है ये भी जहरीला होता है व्हाइट फास्फोरस की तरह। और ये जो है ग्रेफाइट जैसा दिखता है, जैसा ग्रेफाइट आपको दिखता है ना, हल्का ब्राउन कलर का, उस तरह से ये दिखता है ब्लैक फास्फोरस। और यह जो है बिजली का अच्छा कंडक्टर होता है, यानी कि गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। तो आप इसको ऐसे भी कनेक्ट कर सकते हैं, ग्रेफाइट जो होता है वो भी गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, और ब्लैक फास्फोरस होता है ये भी जो है एक अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। उसके बाद जो है काले फास्फोरस के दो रूप होते हैं, यानी ब्लैक फास्फोरस के दो प्रकार होते हैं। एक है आपका अल्फा ब्लैक फास्फोरस और दूसरा है आपका बीटा ब्लैक फास्फोरस। तो अल्फा ब्लैक फास्फोरस जो है ये कैसे बनता है, तो जब आप रेड फास्फोरस को यानी कि लाल फास्फोरस को 803 केल्विन पर गर्म करते हैं तो आपको अल्फा ब्लैक फास्फोरस मिलता है।
और वहीं जो है बीटा ब्लैक फास्फोरस कैसे बनता है? तो जब आप व्हाइट फास्फोरस को यानी कि श्वेत फास्फोरस को 473 केल्विन यानी 473 केल्विन पर गर्म करते हैं, तब आपको जाके श्वेत फास्फोरस मिलता है। जैसा आप इस पिक्चर में देखिए, ये है बीटा ब्लैक फास्फोरस। इसको जो है कैसे मिला? व्हाइट फास्फोरस को हम 473 केल्विन पर गर्म करेंगे तो बीटा ब्लैक फास्फोरस आपको मिलेगा। और अल्फा ब्लैक फास्फोरस जब रेड फास्फोरस को यानी कि लाल फास्फोरस को 803 केल्विन पर गर्म करेंगे तब आपको जो है अल्फा ब्लैक फास्फोरस मिलेगा। अब आप इसको याद कैसे कर सकते हैं? तो देखिए, बीटा, बीटा या बेटा मैच कर रहा है ना थोड़ा, तो बेटा वाइट, किसी का बेटा है वो वाइट कलर का है, ऐसे सारे के बेटे जो हैं वो वाइट कलर ही अपनी माँ और बाप को लगते हैं। आप काला बोल दो तो झगड़ा हो जाएगा। तो इससे आप इसको कनेक्ट कर लीजिएगा कि बीटा ब्लैक फास्फोरस जो है वो वाइट फास्फोरस को गर्म करने पे हमें मिलता है। एक आपको पता है तो दूसरा तो आपको ऑटोमेटिक पता होगा कि रेड फास्फोरस को गर्म करेंगे तो अल्फा मिलेगा हमें। तो इस तरह से आप कनेक्ट करके इसको ध्यान रख सकते हैं। ये छोटी छोटी ट्रिक होती हैं पर एग्जाम में जो है बहुत ज़्यादा ये काम आती हैं। उसके बाद जो है बीटा ब्लैक फास्फोरस विद्युत का यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का संचालन करता है। अभी मैंने आपको बताया कि ब्लैक फास्फोरस जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर होता है यानी कि सुचालक होता है। तो उसमें जो है ये बीटा ब्लैक फास्फोरस जो है ये इलेक्ट्रिसिटी का संचालन करता है, पर अल्फा ब्लैक फास्फोरस जो है वो बिजली का संचालन नहीं करता है। तो आपका जो बेटा है वो इलेक्ट्रिसिटी टाइप यानी कि बिजली टाइप तेज है, ठीक। तो इससे आप इसको कनेक्ट कर लीजिएगा कि बेटा जो ब्लैक फास्फोरस है वो इलेक्ट्रिसिटी का संचालन करता है, यानी आपका बेटा जो है वो बिजली की तरह फुर्तीला है, और अल्फा वाला जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का संचालन नहीं करता है। तो इस तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको। उसके बाद देखिए ब्लैक फास्फोरस का जो गलनांक होता है यानी कि जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 416 डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। और ब्लैक फास्फोरस का इस्तेमाल के बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो इसका इस्तेमाल जो है वो कैंसर इमेजिंग में, ड्रग डिलीवरी में और कैंसर थेरेपी में इसका जो है यूज किया जाता है ब्लैक फास्फोरस का। तो होप जितनी भी चीज़ें मैंने इस वीडियो में कवर की आपको समझ में आ गया होगा। तो फास्फोरस से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे को मैंने इस वीडियो में कवर कर लिया है। एग्जाम में जो है इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं आएगा। और इससे रिलेटेड जो पीडीएफ है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल ही दूंगा, आप उसको डाउनलोड करके रिवीजन करते रहिएगा। और इससे पहले जो है मैंने 14 से 15 वीडियो जो है CHEMISTRY के अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। और अगर आपको ये CHEMISTRY की सीरीज पसंद आ रही है तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.